नमस्कार किसान भाइयों, CG Kisan TV पर आप लोगों का स्वागत है। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि धान के फसल में जब बीएलबी यानी becterial leaf blight जो झुलसा रोग होता है उसका अटैक होता है तो उसका पहचान कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। तो किसान भाइयों, यह देख सकते हैं, यह मेरा जो धान का प्लांट है इसे मैंने बुआई विधि से किया था और बुआई किए हुए यह लगभग आज साठ से पैंसठ दिन की हो चुकी है। यानी कि मेरा जो धान का फसल है यह अभी गभोट की अवस्था में है और अभी इस समय बीएलबी यानी becterial leaf blight, जिसे हिंदी में जीवाणुओं का पाला लगना कहते हैं, इस बीमारी का अटैक हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को इस बीएलबी जो becterial leaf blight होता है इसकी पहचान करने के बारे में आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। तो किसान भाइयों, जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हम खेती किसानी से संबंधित इसी तरह के नए नए क्वालिटी वीडियो लाते रहते हैं। तो किसान भाइयों, जब भी आप अपने धान के फसल को चेक करने के लिए जाए तो सबसे पहले बीएलबी रोग का जो पहचान है ये देख सकते हैं कि पत्तियों की जो दोनों किनारे पर होती है, पत्तियों के दोनों किनारे पर यहाँ पर जो सीढ़ियाँ यानी कि धारियाँ बनती है और यह धारियाँ धीरे धीरे देख सकते हैं पत्तियों की निचले तरफ बनते जाते हैं और यह आपस में मिल जाते हैं। जब यह धारियाँ आपस में मिल जाते हैं तो पत्तियाँ पूरी तरह से पेरा टाइप से बन जाता है, यानी कि उसमें जो हरापन होता है उसकी जो ग्रोथ होता है वह रुक जाती है और पत्तियाँ जो है यह पूरी तरह से मुरझा जाती है। और इस रोग का जब ज़्यादा अटैक होता है तो पत्तियां पूरी तरह से पेरा टाइप से बन जाता है और उसमें से दुधिया द्रव नीचे की तरफ से गिरता है। तो किसान भाइयों, यह देख सकते हैं यह becterial leaf blight यानी कि धान के फसल पर जो जीवाणुओं का पाला लगना कहते हैं, जो कि एक जीवाणु जनित बीमारी है। इसकी पहचान के लिए सबसे पहले आप धान की जो ऊपरी पत्तियां होती है ऊपरी पत्तियों को देख लीजिए। यदि आपकी धान के प्लांट पर ऊपरी पत्तियां फ्रेश नहीं दिखते हैं, उसमें कुछ टाइप से धब्बे धब्बे या जो लाइनिंग आती है, तो ये आप समझ जाइए कि आपके जो धान के फसल में है उसमें किसी भी जो डिसेस या जो किसी भी अटैक उसका जो अटैक हो चुका है, किसी भी डिसेस या कोई भी जो उसकी बीमारी है उसका जो अटैक हो चुका है। तो अगर आपको बीएलबी रोग की पहचान करना है तो सबसे पहले आप ये देखिए कि जो आपकी पत्तियां हैं, पत्तियों के दोनों तो सबसे पहले देखिए कि पत्तियों की जो दोनों किनारे हैं यहाँ पर छोटे-छोटे धारियाँ बनती जाती है और यह धारियाँ निचले साइड के तरफ चलता है और यह जो धारियाँ आपस में मिल जाती है, मिलने के बाद जो पत्तियां हैं यह पूरी तरह से पेरा टाइप से बन जाती है और मुरझा जाती है। तो किसान भाइयों, ये देख सकते हैं यह बीएलबी यानी becterial leaf blight का पहचान है। तो किसान भाइयों, आप भी अपने धान के फसल में जब बीएलबी यानी becterial leaf blight का अटैक होता है तो उसकी पहचान इस तरीके से कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, मैं उम्मीद करता हूं यह जानकारी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के नए नए वीडियो लाते रहते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।